नमस्कार प्यारे बच्चों, तो आइए आज शुरू करते हैं कक्षा-5 का जो हमारा Revision Practice Worksheet है, उसमें LESSON-6 MATH का करते हैं। इस लेसन का नाम है मैं तेरा गुणनखंड गुनज तू मेरा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आपके चैप्टर नेम मैं तेरा गुणनखंड गुनज तू मेरा। ये आपकी किताब में LESSON-6 है। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है चार के गुणज लिखिए। तो प्यारे बच्चों, गुणज का मतलब होता है चार से जो चार के टेबल में जो अंक आते हैं, जो चार से डिवाइड होती हैं संख्याएँ, वो हमने लिखनी है। जो चार से डिवाइड होती हैं जहाँ चार के टेबल में जो आती हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें आठ, बारह और सोलह, ये तीनों संख्याएँ चार के टेबल पर आ रही हैं, यानी चार के गुणज हैं। इसके अलावा तीस, चौंतीस, अठतीस ये नहीं आ रहे, बयालीस, छियालीस और पचास ये भी चार में नहीं आते। यहाँ पर तीसरे सम में बीस और चौबीस को अगर देखें तो ये आ रहे हैं, पर इसमें बाईस नहीं आ रहा। तो जो हमारा पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर एक पर टिक लगा देते हैं। अब हमारा नेक्स्ट सम है, यहाँ पर सम नंबर टू में लिखा हुआ है बारह के गुणनखंड लिखो। तो बारह के गुणनखंड का मतलब है बारह जिस टेबल में आता है, जिस जिसके टेबल में आता है। अगर हम पहले सम में देखें तो यह टू के टेबल में भी आता है, थ्री और फोर के टेबल, तीनों के टेबल में यह आ रहा है। अब अगला जो हम देखें तो यह टू के टेबल में थ्री, फोर, सिक्स, ट्वेल्व तीनों सभी टेबल में यह आ रहा है। अब अगला अगर हम देखें तो यह सिक्स, बारह, छः, बारह और एक के टेबल में भी आ रहा है। अगर हम अगला देखें, नेक्स्ट देखें तो यह एक, दो, छः, बारह, तो यहाँ पर यह भी इसके गुणनखंड हैं। तो इसमें से जो सबसे सही है प्यारे बच्चों, वो ज़्यादा जो है हमारे गुणनखंड, वो अगर हम देखें ज़्यादा गुणनखंड वाला तो ऑप्शन नंबर दो है, क्योंकि यह दो, तीन, चार, छः, बारह के टेबल में आ रहा है, तो यह इसके गुणनखंड हैं। अब अगला तीसरा क्वेश्चन है, तीन और पाँच का सबसे छोटा साझा गुणज कौन सा है? तो अब हमने तीन और पाँच का सबसे छोटा गुणज लिखना है। अगर हम तीन के गुणज लिखें तो तीन के गुणज होंगे तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह। इस तरह आप आगे लिखते चलेंगे। अब अगर पाँच के हम लिखें तो पाँच के होंगे पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। तो अब हमने इनमें से सबसे छोटा गुणज देखना है जो तीन और पाँच दोनों में कॉमन हो। तो अगर यहाँ पर हम पंद्रह को देखें तो ये जो पंद्रह है, पहला संख्या जो तीन और पाँच के टेबल में कॉमन आ रही है पहली संख्या, तो यह सबसे छोटा गुणज है। तो यहाँ पर हम तीन नंबर पंद्रह पर टिक लगा देंगे। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पैंतालीस और छः का सबसे छोटा गुणज कौन सा है? तो यहाँ पर लिखा हुआ है पैंतालीस और छः का सबसे छोटा साझा गुणज। तो इसी तरह हमने यह करना है पैंतालीस का और छः का टेबल। अब आप पैंतालीस का टेबल जो है थोड़ा बड़ा है तो आप लिख नहीं पाओगे, तो इसके लिए मैं आपको एक आसान तरीका बताता हूँ। तो आपने प्यारे बच्चों क्या करना है, ये जो दोनों संख्याएँ आपको दी हुई हैं पैंतालीस और छः, इनका आपने एलसीएम निकाल लेना है, क्योंकि जो एलसीएम आता है वो दोनों जितने भी नंबर हों उनका साझा पहला गुणज होता है। तो अगर हम पैंतालीस और इसका छः का एलसीएम निकालें तो यह पहले दो के टेबल पर जा रहा है, यहाँ पैंतालीस और छः जाएगा दो के टेबल पर तो तीन आ जाएगा। अब तीन के टेबल पर करेंगे, तीन एकम तीन, पाँच तीन पंद्रह, तो पैंतालीस को डिवाइड करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, तीन को करेंगे तो तीन एकम तीन। अब फिर ये तीन के टेबल पर ही आ रहा है तो पाँच तीन पंद्रह, एक ऐसे ही लग जाएगा, फिर ये पाँच के टेबल पर जाएगा, पाँच एकम पाँच। तो ये जो नंबर हमारे पास आ गए हैं,
ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਚੱਲਣੀ ਹੈ?
तो इस तरह से पैंतालीस और छः के ये जो गुणन, ये जो एलसीएम आया है two multiply three multiply three multiply five, तो इनको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री या सिक्स, सिक्स थ्री या एटीन, एटीन फाइव या नाइन्टी, तो जो नाइन्टी है वो पैंतालीस और छः का सबसे छोटा गुंज आ गया, यानी इसका ऑप्शन नंबर जो चार है वो हमारा उत्तर होगा। तो आइए अब अगला सम देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है अठारह के गुणनखंड कौन-कौन से हैं। तो अठारह के गुणनखंड प्यारे बच्चों हमने यहाँ पर लिखने हैं। तो अठारह जो है वो पहला ऑप्शन गलत है, पाँच के टेबल में नहीं आता। दो, दूसरा ऑप्शन छः और अठारह ये दोनों गुणनखंड हैं। इसी तरह दो, तीन, बारह और चौबीस हैं, जो इसमें चौबीस और बारह इसके गुणनखंड नहीं है, क्योंकि इन पे ये डिवाइड नहीं होता। तो अगर हम ऑप्शन नंबर चार को देखें तो इसमें ये जो गुणनखंड है अठारह के, अठारह को हमने अगर देखना है एक के टेबल दो, तीन, छः, नौ और अठारह के टेबल में जाता है। तो यहाँ पर एक नहीं, बाकी गुणनखंड हैं ज़्यादा जो हैं सबसे, वो चौथा ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। तो आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा हुआ है पैंतीस और सॉरी पच्चीस और पैंतीस का साझा गुणनखंड।
छः नंबर।
तो पहले हम पच्चीस को देखें अगर, तो यह हमारे, हमें पता है यह एक, एक के बाद ये पाँच के टेबल में जाएगा और पाँच के बाद पच्चीस के टेबल में जाता है पच्चीस। इस तरह अगर पैंतीस को देखें तो यह एक, एक के बाद ये पाँच के टेबल में आता है, पाँच के बाद सात, सात के बाद पैंतीस के टेबल में आता है। अब अगर देखें हम पच्चीस और पैंतीस में साझी संख्या एक और पाँच है जो दोनों में है, तो एक यहाँ ऑप्शन में नहीं है तो पाँच है, तो हमारा जो तीसरा ऑप्शन है वो सही आंसर आ जाएगा। अब अगला सम अगर हम देखें, इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है सोलह और बत्तीस का सबसे छोटा गुंज बताओ। तो सोलह और बत्तीस किस टेबल पर जो है, इनका जो जो अगर टेबल अगर हम देखें सोलह का, तो पहले की तरह हम इसका एलसीएम निकाल के भी कर सकते हैं सोलह और बत्तीस का। तो अगर इसका हम एलसीएम निकालें तो यहाँ पर इसका जो एलसीएम है वो बत्तीस आएगा। आप एलसीएम निकाल कर चेक कर लें तो इसका मतलब इनका सबसे छोटा गुणज है जो बत्तीस आ जाएगा। अगला सम अब देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है छत्तीस के गुणनखंड बनाओ। तो छत्तीस किस किस टेबल में आता है, तो ये जो पहला ऑप्शन है ये हमारा सही है, दोनों टेबल में आ रहा है। दूसरा ऑप्शन गलत है, तीसरा गलत है, क्योंकि चलो जो 54 है इसके टेबल में यह नहीं आता छत्तीस, और यहाँ दूसरे तीसरे ऑप्शन में बीस के टेबल में नहीं आता, और चौथे ऑप्शन में आठ के टेबल में यह नहीं आता। तो यह पहला ऑप्शन है जो चार और छः, यह इसकी गुणनखंड है, ये ऑप्शन इसका सही है। तो अब क्वेश्चन नंबर नौ में लिखा हुआ है दस के गुणज लिखो। तो दस के गुणज हमने लिखने हैं, यानी दस का जो टेबल है हमने लिखना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर एक है, यहाँ पर पैंतालीस है, ये दस के गुणज में नहीं आता। अगर दस, बीस, तीस, चालीस, ये ये ऑप्शन टू है वो सही है जो दस के टेबल में आते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर दस, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है? तो प्यारे बच्चों, जब हम प्राकृतिक संख्याएं लिखते हैं तो हम एक से शुरू करते हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो पहला ऑप्शन एक हमारा उत्तर सही उत्तर है। तो अब यहाँ पर अगले क्वेश्चन नंबर अठारह, ग्यारह में लिखा हुआ है, अठारह के लिए गुणनखंड पैड बनाना है। तो हमने देखिए आप अठारह के लिए किस तरह आपकी किताब में भी ये है, गुणनखंड पैड बनाना है। तो अठारह के अगर हम देखें तो अठारह को पहले हम दो के टेबल में ये जाता है तो दो मल्टीप्लाई नौ, दो नौ अठारह यानी नौ दूनी अठारह। अब नौ के अगर हम देखें गुणनखंड करें तो नौ जो है तीन के टेबल में आता है, तियो तियो नौ। तो ये इस तरह पैड हमारा बन गया है अठारह के गुणनखंड के लिए। अब अगला क्वेश्चन नंबर बारह है, इसमें हमें लिखा हुआ है चार और छः के सजा गुणनखंडों को लिखिए। तो ये सजा नहीं है प्यारे बच्चों, ये यहाँ गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर साझा है। साझे का मतलब कॉमन, यानी जो चार और छः के दोनों के गुणनखंड हैं उनको लिखना है। तो अब अगर हम चार के गुणनखंड देखें तो चार एक दो और चार के टेबल में आता है। अब छः को देखें तो यह एक दो तीन और छः के टेबल में आता है। तो यानी अगर हम साझे गुणनखंड लिखें दोनों में जो आता है चार और छः तो वह एक और दो हैं, तो यह इसके साझे गुणनखंड हैं। अब अगला क्वेश्चन नंबर तेरह जो अंतिम क्वेश्चन है इस वीडियो का, उसको भी हम जल्दी से देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है दस और पंद्रह का सबसे छोटा सजा गुणनखंड क्या है। तो सजा का मतलब फिर यहाँ पर साझा है, साझे का मतलब जो कॉमन होता है। तो अगर हम दस को देखें तो यह एक दो और पाँच और दस के टेबल में आ रहा है। इस तरह पंद्रह को देखें तो यह एक के टेबल में, दो के टेबल में, फिर तीन के टेबल में, फिर पाँच और फिर यह जो है पंद्रह के टेबल में आता है। तो इस अगर इसमें हम सबसे छोटा गुणनखंड देखें तो प्यारे बच्चों सबसे छोटा गुणनखंड आपके सामने स्क्रीन पर है, एक है जो इसके टेबल में यह दोनों संख्याएं आ रही हैं। एक के अलावा अगर एक को हमने यहाँ पर नहीं मानना तो उसके बाद सबसे छोटा गुणनखंड दो है और दो के बाद गुणनखंड पाँच है, तो सबसे छोटा हमारा एक है। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आपने इस वीडियो को लाइक करना है और अपने दोस्तों मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।